आज की जो नोटिफिकेशन है ये आ रही है CISCO Recruitment 2022 की तरफ से। इसमें डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए वैकेंसी है, फ्रेशर एलिजिबल है, कोई भी इसमें एप्लीकेशन फ़ी रिक्वायर्ड नहीं है और ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंदर जरूर देखते रहिए और इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बीटेक और आईटीआई से रिलेटेड टेक्निकल फील्ड की जो भी सारी जॉब्स और वैकेंसी की नोटिफिकेशन आती है वो आपको डिस्कस होती है, तो आप लोग जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है, CISCO Recruitment की तरफ से ये वैकेंसी अभी अनाउंस की गई है। तो डिटेल्स में डिस्कस करने से पहले सबसे पहले मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूं, ताकि जो लोग इसके लिए एलिजिबल ना हो उनका टाइम वेस्ट ना हो। तो अगर आप लोग एलिजिबल नहीं होते हैं तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट लाने के लिए। ये जो वैकेंसी आ रही है सबसे पहले अप्रेंटिस वालों के लिए आ रही है। तो अगर आप लोग अप्रेंटिस में इंटरेस्टेड नहीं रखते हैं तो आप लोग वीडियो को लाइक करके जाइएगा और जो लोग इंटरेस्टेड रखते हैं वो लोग जरूर से ट्राई कर सकते हैं। इसमें आपको डिप्लोमा और बीटेक दोनों वालों के लिए, इसमें अलग अलग ब्रांच के लिए अप्रेंटिस वालों के लिए वैकेंसी है। तो आप लोग को डिटेल्स में डिस्कस करते हैं, आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखते रहिएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको ब्रांच ही बता दूँ। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इसमें जो ब्रांच है computer science, information technology, electronics and communication, electrical engineering, data analytics और रिलेटेड फील्ड जो आपको टेक्निकल फील्ड में ये सभी ब्रांच जो आते हैं टेक फील्ड, इसके तरफ से ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग बी बीटेक और डिप्लोमा कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लीटेड बी बीटेक या डिप्लोमा डिग्री आपका 2021 तक कंप्लीट होना चाहिए। इसमें आपको 12 मंथ्स की ट्रेनिंग दी जाएगी, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, available for 12 months of full time training from October 2022 onwards. तो अक्टूबर 2022 के बाद से ही आपको इसमें ट्रेनिंग कम स्टार्ट हो जाएगा। आपको इसमें अप्लाई करने से पहले मेक श्योर करना होगा कि आप लोग नेट्स पोर्टल पर रजिस्टर्ड होंगे। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिप्लोमा और बीटेक के हैं, न्यूली पास आउट हैं, वो लोग को जरूर से नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करके रखना चाहिए, क्योंकि जो भी अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आती है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर से आए कि गवर्नमेंट सेक्टर से आए, नेट्स का रूल है कि कोई भी कहीं से भी वैकेंसी आएगी अप्रेंटिस की तो आपको नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है और उन्हीं कैंडिडेट को नेट्स पोर्टल के थ्रू कहीं से भी आप अगर अप्रेंटिस की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आपको नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना बेहद ही ज़रूरी है। सभी जगह आपको नेट्स पोर्टल का इनरोलमेंट नंबर मांगा जाएगा, तभी आप कहीं पर भी अप्रेंटिस कर सकते हो। ये इसका नियम है। और आप अपने लाइफ टाइम में एक ही बार अप्रेंटिस कर सकते हैं और तीन साल के अंदर में ही कर सकते हैं। अगर मान के चलिए आप अगर 2022 में पास आउट हो रहे हैं तो आप 2025 तक के ही अंदर में ही आप कर सकते हैं कहीं पर भी अप्रेंटिस। उसके बाद 2025 के बाद आप कहीं पर भी एलिजिबल नहीं होंगे अप्रेंटिस करने के लिए। जो लोग 2019 में पास आउट हुए हैं वो लोग अब इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। 2019 में जो लोग पास आउट हो चुके हैं वो अब कोई भी अप्रेंटिस में कहीं पर भी एलिजिबल नहीं हो सकते हैं, कहीं पर भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं, कहीं पर भी अप्रेंटिस नहीं कर सकते हैं। तो ये अप्रेंटिस का क्राइटेरिया है, इसको ध्यान में रखिएगा। आप लोग जो भी न्यूली पास आउट हैं आप लोग ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। अप्लाई करने का जो लिंक है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, interested in applying to CISCO apprenticeship programme, तो आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा। मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर ये पीडीएफ डाल दूँगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा ये वाला, तो क्लिक करके डायरेक्टली आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो 9 सितंबर 2022 है, ग्यारह बज के तीन बजे तक। तो आप लोग ज़रूर से अगर इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कर लीजिएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ये जो है आपको प्राइवेट सेक्टर से अभी अप्रेंटिस की ट्रेनिंग की ये वैकेंसी आ रही है। बहुत सारे गवर्नमेंट सेक्टर से भी आते रहते हैं, तो अगर आप कभी कहीं पर भी गवर्नमेंट्स में अप्लाई करते रहिए, कहीं पर होता है तो प्रायोरिटी रखिए गवर्नमेंट में जाने की। लेकिन अगर आप लोग को ये प्राइवेट सेक्टर की ये वैकेंसी है, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। आपको जो स्टिपेंड दी जाती है गवर्नमेंट सेक्टर्स में उतने ही आपको मिल मिलेगी, इसमें भी थोड़ी बहुत कम ज़्यादा हो सकती है। लेकिन जो डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए आठ हज़ार से लेकर के बारह तेरह हज़ार के बीच में आपको स्टिपेंड मिलती है, वही मिलेगी, इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसमें भी आप लोग ट्राई कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। तो I hope आप इसको समझे होंगे। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you.